और एक February को केंद्रीय बजट पेश होने वाला है और इस चुनावी बजट में सरगुजा जिले के कर्मचारियों को केंद्रीय बजट से काफी उम्मीदें हैं।
सरगुजा के कर्मचारियों ने बजट आने से पहले अपनी प्रतिक्रियाएं भी दी हैं। क्या कुछ कहा गया है, ये निश्चित तौर पर Chhattisgarh के लिए भी बहुत खास है, क्योंकि Chhattisgarh भी अपने स्तर पर उम्मीदें लगाए बैठा है केंद्रीय बजट से।
बजट आने वाला है केंद्र सरकार का। पूरे पूरे ये अगले वर्ष का लेखा जोखा आने वाला है इसमें। तो इसमें तो जो कर्मचारी वर्ग है इनकी उम्मीद रहती है कि उनका जो मतलब जो कुछ भी सैलरी होती है उस पर कुछ इजाफा हो या जो उनके इनकम टैक्स में है उनमें कुछ छूट मिले उनको। और अपेक्षा रहती है कि जो अन्य जो महँगाई की दर है उस पर कुछ रोक लगे।
हम लोग ये चाहते हैं कि आठवां वेतन आयोग की जो सिफारिशें हों वो हूबहू प्रदेश में भी लागू की जाएं। इसके अतिरिक्त जो एसबीए है वह 25 से 30 लाख बढ़ाई जाए। कर्मचारियों के गृह निर्माण के लिए जो हमको सहायता मिलती है शासन से। और एक चीज़ और बहुत महत्वपूर्ण हम लोग देख रहे हैं, डीए का जो मांग है वो बराबर कर्मचारियों के द्वारा विगत पाँच वर्षों से किया जा रहा है। हम लोग चाहते हैं कि केंद्र सरकार के बराबर ही हमको राज्य सरकार भी डीए दे।
केंद्रीय कर्मचारी हैं उनको राज्य कर्मचारियों से ज़्यादा उनको लाभ मिलता है डीए के रूप में या वेतन के रूप में। तो हम समझते हैं कि अगर केंद्रीय कर्मचारियों को केंद्र सरकार अगर अच्छी वेतन, अच्छी सुविधाएं, अच्छी भत्ता देती है, राज्य सरकार जो है उनके अनुरूप वेतन भत्ता को लागू करेगी, ऐसा हम उम्मीद करते हैं।
हम लोग को बहुत जो मांगे हैं वो उपेक्षित रहती है। जैसे बहुत सारा मुद्दा है, जैसे हमारा डीए को लेकर है, हम कर्मचारियों के लिए कोई मतलब आवासीय सुविधा नहीं रहती है। ताकि जैसे बहुत जगह ट्रांसफ़र वगैरह भी होता है तो जो कर्मचारी रहते हैं उनको खुद के ही वो चीज़ में सब चीज़ करना पड़ता है।
वो हम चाह रहे हैं Chhattisgarh के हमारे समस्त कर्मचारी अधिकारी को भी उनको उसी समान जिस जिस तरह डी ए एच आर ए समस्त जो भत्ताएँ मिलती है वो केंद्र के समान जो मिल।